नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Lokendra Mishra और आप सबका स्वागत है इस वीडियो में। UPPCS MAINS 2021 GS PAPER 3 के बारे में बात करेंगे इस वीडियो में। ये पेपर अगर आपको चाहिए तो डिस्क्रिप्शन में हमारे टेलीग्राम चैनल का लिंक है, उसको ज्वाइन करिए, वहाँ पर pdf अपलोड कर दिया गया है। सेक्शन ए और सेक्शन बी में 10-10 प्रश्न हैं, सारे ही प्रश्न अनिवार्य हैं। सेक्शन ए में आपको 125 शब्द में उत्तर लिखना है और सेक्शन बी में 200 शब्दों में। बात करें सेक्शन ए की पहले क्वेश्चन की, तो भारत के डिजिटल इंडिया कार्यक्रम की व्याख्या कीजिए। दूसरा प्रश्न है, भारत के औपचारिक क्षेत्र में रोजगार पर वैश्वीकरण के प्रभाव की समीक्षा कीजिए। तीसरा समावेशी विकास से संबंधित प्रश्न है, how does the strategy of inclusive growth intend to meet the objectives of inclusiveness and sustainability together, explain. प्रश्न संख्या चार, सतत विकास लक्ष्य 2030, what is sustainable development goal 2030, इससे संबंधित विभिन्न कार्यसूची की प्रासंगिकता की विवेचना कीजिए। क्वेश्चन नंबर फाइव, कृषि में प्रौद्योगिकी मिशन क्या है, इसकी उपयोगिता बताइए, जो टेक्नोलॉजी मिशन इन एग्रीकल्चर है उसके बारे में। क्वेश्चन नंबर छः, उत्तर प्रदेश विशेष से, उत्तर प्रदेश में बुनियादी ढांचागत परियोजनाओं के विकास में कौन सी बाधाएं हैं, इन बाधाओं के निवारण हेतु राज्य सरकार द्वारा उठाए गए प्रयासों का वर्णन कीजिए। क्वेश्चन नंबर सात है, उत्तर प्रदेश का देश में खाद्यान्न फसलों के उत्पादन में प्रमुख स्थान है, इस कथन का मूल्यांकन कीजिए। प्रश्न नंबर आठ, आपदा प्रबंधन के विभिन्न प्रकारों एवं कार्यों का उल्लेख करिए, ये डिसास्टर मैनेजमेंट से प्रश्न है। विद्रोह से क्या तात्पर्य है, what is meant by insurgency, explain. Question number ten है, आंतरिक सुरक्षा में मीडिया तथा सोशल नेटवर्किंग की भूमिका महत्वपूर्ण है, बड़ा ही प्रासंगिक प्रश्न है, विश्लेषण कीजिए। Role of media and social networking is important in internal security, analyse. Section B की तरफ बढ़ें तो ग्यारहवां प्रश्न है, कृत्रिम बुद्धि के संदर्भ में भारत में राष्ट्रीय नीति क्या है, विस्तार पूर्वक समझाइए। What is national policy in India related to artificial intelligence, explain in detail. Question number बारह है, विभिन्न प्रकार के साइबर अपराधों के बारे में बताइए, आप अपने को साइबर अपराधों से कैसे सुरक्षित रखते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टीन है, क्या आप इस कथन से सहमत हैं कि मेक इन इंडिया कार्यक्रम की सफलता स्किल इंडिया कार्यक्रम की सफलता एवं मौलिक श्रम सुधारों पर निर्भर है, तार्किक तर्कों के साथ विवेचना कीजिए। बारह नंबर का प्रश्न है। क्वेश्चन नंबर चौदह, उत्तर प्रदेश राज्य सरकार के 2021-22 के बजट में शुरू की गई योजनाओं के राज्य की सामाजिक आर्थिक व्यवस्था पर पड़ने वाले प्रभावों की समीक्षा कीजिए। बजट से रिलेटेड क्वेश्चन है, एनालिसिस करना है आपको। हाँ, क्वेश्चन नंबर पंद्रह है, बेरोजगारी के विभिन्न प्रकार क्या हैं, टाइप्स ऑफ अनएम्प्लॉयमेंट आपको बताना है। भारत में बेरोजगारी को दूर करने के लिए सरकार द्वारा किए गए विभिन्न प्रयासों का उल्लेख कीजिए। क्वेश्चन नंबर सोलह, उत्तर प्रदेश के प्रमुख उद्योगों के विकास की चर्चा कीजिए तथा इसकी विभिन्न चुनौतियों पर प्रकाश डालिए। सत्रहवां प्रश्न है, भारतीय अर्थव्यवस्था पर लॉकडाउन के प्रभावों पर चर्चा कीजिए तथा इस अवधि के दौरान अर्थव्यवस्था में सुस्ती की प्रवृत्तियों से निपटने के हेतु बजटीय रणनीति की समीक्षा कीजिए। अब देखिए लॉकडाउन के बाद से वो जो एक पैकेज दिया गया था, राहत पैकेज बड़ा वाला, उसके बारे में यहाँ पे आपको करना था। क्वेश्चन नंबर नाइनटीन सॉरी एटीन, आतंकवाद और भ्रष्टाचार किसी देश की आंतरिक सुरक्षा को बाधित करते हैं, समीक्षा कीजिए। उन्नीसवां प्रश्न, नागरिक सुरक्षा के कारक, नागरिक सुरक्षा के प्रकार एवं कार्यों की विवेचना कीजिए। उत्तर प्रदेश में यह कितने प्रभावी हैं, उल्लेख कीजिए। क्वेश्चन नंबर बीस, साइबर डोम परियोजना क्या है, भारत में इंटरनेट अपराध रोकने में यह कैसे उपयोगी है, व्याख्या कीजिए। बहुत बहुत धन्यवाद ये वीडियो देखने के लिए। pdf अपलोड कर दिया गया है, टेलीग्राम चैनल से ले लीजिए।